बिना मूठ के फ्राई किए हुए churma ladoo मुंह में डालते ही इसका Crisp Crunch आपको महसूस होगा। इतने स्वादिष्ट बनकर तैयार हो जाते हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से तैयार हुए हैं churma ladoo. बिल्कुल इंस्टेंट ऐसे आसान तरीके से बिना मेहनत किए हुए तैयार हो गए ये churma ladoo, crispy crunchy instant easy ऐसे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ये क्रिस्पी क्रंची होते हुए भी झट से टूट जाते हैं। Multi Kitchen Pune में आज बहुत ही स्पेशल लड्डू रेसिपी तैयार हो रही है। वो है बिना मूठ बांधे, बिना मूठ फ्राई किए हुए churma ladoo. खाते ही मुंह में एहसास होगा कि ये बहुत ही क्रिस्पी क्रंची बने हैं और टूटने पर ये झट से टूट भी जाते हैं। तो ज़रूर ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। churma ladoo की रेसिपी के लिए सबसे पहले बड़ी परात में लेंगे हम गेहूं का आटा, वो भी छान कर लेना है गेहूं का आटा। फिर लेंगे आधा कप सूजी, बारीक वाली सूजी लेनी है, मोटी वाली सूजी बिल्कुल यूज़ नहीं करनी है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट टिप है सबके लिए। और फिर डाल देंगे ढाई टेबल स्पून घी। घी ढाई टेबल स्पून ही डालना है, घी डालने में बिल्कुल कंजूसी नहीं करनी है, तो ही हमारे ये लड्डू क्रिस्पी और क्रंची बनेंगे। और घी डालने के बाद इसमें डाल देंगे बस हल्का सा पिंच ऑफ साल्ट डाल देंगे। घी बराबर ढाई टेबलस्पून मिक्स किया है हमने और पिंच ऑफ साल्ट भी डाल देंगे। और अच्छी तरह इस घी को स्पून से भी निकाल लेना है। और पिंच ऑफ साल्ट डालने के बाद बिल्कुल पिंच ऑफ साल्ट इसे मिक्स करेंगे, हाथ में मसल लेंगे अच्छी तरीके से। सबसे पहले घी को मिक्स करना है पूरे आटे में, पूरे आटे में मिक्स कर लेना है। और फिर दोनों हाथों में लेके इस तरह से रब करना है, दोनों हाथों से रब कर लेना है। और आप देख सकते हैं जब हम दोनों हाथों से रब कर लेते हैं तो ये मिश्रण इस तरह से हो रहा है। इस तरह से अगर ये बन जा रहा है तो तैयार है। ये आटा गूंथने के लिए पानी डाल के इसे गूंथ लेंगे हम अच्छी तरह से, इसे टाइट ऐसा डो इसका तैयार करेंगे। टाइट डो बनकर तैयार है। अभी इसे साइड में रख देंगे और इसकी छोटी-छोटी लोइयां सबसे पहले तैयार कर लेंगे। लोइयां इस तरह से बनाकर इसकी बेल लेंगे हम पूड़ी, मीडियम साइज में या पतली जैसे आपको पसंद है, लेकिन ये फ्राई होके बनती तो है क्रिस्पी और क्रंची। आप देख सकते हैं इस तरह से सभी पूड़ियाँ हम बेल लेंगे। सभी पूड़ियाँ हमने बेली है। इस आटे से अठारह या बीस पूड़ियाँ बेलकर तैयार हो जाती है। तेल को हमने कर लिया है हाई फ्लेम पर गरम, फिर फ्लेम को कर देंगे मीडियम पर और एक एक पूड़ी करके इसे फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल इसे ब्राउनिश कलर में बहुत ही पेशेंस के साथ फ्राई करना है ताकि ये पूड़ियाँ बहुत ही क्रिस्पी क्रंची बने और ब्राउन कलर में ही इस तरह के कलर में हमने इसे फ्राई करना है। और इसे किया है मीडियम फ्लेम पर फ्राई, इसलिए ये बहुत ही क्रंची बन जाती है और एक्सेस ऑयल निकाल देना है अच्छी तरीके से। इसका आवाज़ भी आप देख सकते हैं, सभी पूड़ियाँ फ्राई होके तैयार है, किस तरह से ये क्रंची बनी है आप आवाज़ देख सकते हैं। अभी इसी तरह से सभी पूड़ियाँ हमने तोड़ ली है। अभी इसे मिक्सी पर ग्राइंड करेंगे दरदरा ऐसा। मिक्सी पर ग्राइंड करते वक्त ये ध्यान रखना है कि बटन को हमने ऑन ऑफ करके ग्राइंड करना है, एकदम से बटन को हमने स्टार्ट नहीं करना है। बस बटन को चालू किया, बंद किया, चालू किया, बंद किया, इस तरह से ये दरदरा ऐसा मिश्रण बनकर तैयार हो जाता है। बिल्कुल इस तरह का मिश्रण हमें चाहिए, दरदरा ऐसा, क्रिस्पी ऐसा। पैन में डाल दिया है घी, एक टीस्पून इसमें डाल देंगे कटे हुए बादाम, काजू। इसे अच्छी तरह पिंकिश कलर में सिम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल पिंकिश कलर आना चाहिए। और ये जब फ्राई हो तब ये जो churma laddu का मिश्रण है इसमें डाल देंगे। ये पूरे काजू बादाम आप मन चाहे ड्राई फ्रूट्स इसमें मिक्स कर सकते हैं। पैन में डाल दिया है घी। यह घी मैंने दो टेबलस्पून डाला है, अगर आप ज़्यादा पसंद करते हो तो बिल्कुल और आधा टीस्पून मिला सकते हैं। और गुड़ डाल दिया है आधा कप, प्योर वाला जैगरी लिया है। बस इसे मेल्ट करना है, हमने इसका चाशनी तैयार नहीं करनी है। बस मेल्ट होने के बाद तुरंत ही मैंने फ्लेम को किया है ऑफ। अभी इस मिश्रण में डाल देंगे सॉल्ट पाउडर। सॉल्ट पाउडर डालने के बाद थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे हल्का सा। और फिर ये जो मेल्ट हुआ गुड़ है घी के साथ वो भी इसमें डाल देंगे। और फिर इस मिश्रण को सबसे पहले करची से मिक्स करना है ताकि गुड़ बहुत ही गर्म होता है, हाथ लगाते ही चटका लगता है, इसलिए सबसे पहले करची से मिक्स करना है इस मिश्रण को अच्छी तरह से और फिर हाथ से मिक्स कर लेना है। और ये हल्का सा गर्म होते ही इसके लड्डू तैयार करने हैं ताकि अगर आप ठंडा होने के बाद लड्डू तैयार करने जाओगे तो ये लड्डू बिल्कुल तैयार नहीं होंगे, इसलिए हल्का सा गर्म रहते ही इसके फटाफट लड्डू तैयार करने हैं। आप देख सकते हैं पूरा चूरमा हाथ को लग रहा है, क्रिस्पी ऐसे क्रंची ऐसे लड्डू churma ladoo बनकर तैयार हो रहे हैं। आसानी से बन जाते हैं ये लड्डू, हल्का गर्म रहते ही तैयार है। Multi Kitchen Pune स्पेशल बिना मूठ के churma laddu तैयार है सभी के लिए। क्रिस्पी क्रंची प्रसाद के लिए आप ये बांट सकते हैं। घर पर ही इसे हेल्दी तरीके से बनाकर खा सकते हैं या फ्राई करने के लिए मैंने तेल का यूज़ किया है, आप घी का भी यूज़ कर सकते हैं। तैयार है churma laddu multi kitchen Pune special. ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। Multi Kitchen Pune चैनल जो पहली बार देख रहे हैं, ज़रूर ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कॉल को प्रेस कीजिए, वीडियो को ज़रूर ज़रूर लाइक कीजिए, वीडियो पूरा देखिए, कमेंट और शेयर करना मत भूलिए। हम इस लड्डू को तोड़कर भी देखेंगे ये किस तरह से, देखिए टूटते ही टूट जा रहा है, लेकिन क्रिस्प और क्रंच से भरपूर ऐसे लड्डू खाते रहिए, खुश रहिए।